हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं मूली के पत्ते जो होते हैं, मूली के बारे में तो हमने उसका वीडियो डाला हुआ है। आज मैं मूली के पत्ते के बारे में जानकारी लाई हूँ, जो कि मूली के अपेक्षा काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, जो सेहत के लिए, स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होता है। तो अगर चैनल पर नए हैं, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो सबसे पहले हमने मूली के पत्ते को देखिए। मूली तो हम खा सकते हैं, इनके पत्ते को फेंक देते हैं। तो मूली के पत्ते को हमें क्या करना है, इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है, अच्छे से धुलना होगा। दो तीन बार इसको धुल के फिर इनके जो नरम पत्ते होते हैं उनको हम निकाल लेंगे। मूली के पत्ते में जो होता है फुल फाइबर होता है, मूली से भी ज़्यादा इसमें फाइबर होता है और जिसके सेवन से हमारे जो पाचन संबंधी बीमारियाँ होती हैं वो दूर हो जाती हैं। और जिन लोगों को कब्ज रहती है, जैसे कि पेट फूल रहा है, गैस बन रही है, तो इसका सेवन जब करते हैं तो वो काफ़ी आराम मिलता है। इसका रस पीते हैं तो काफ़ी आराम मिलता है। और तो देखिए हमने अच्छे से इसको धो के नरम नरम पत्तों को मिक्सी जार में डाल दिया है। इन नरम नरम मूली के पत्तों को आप सलाद के रूप में भी खा सकते हैं। इसके का, इसे कट करके छोटे छोटे पीस और इसमें काला नमक डाल के और नींबू का रस डाल के आप इसे सलाद के रूप में भी खा सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा लगता है और ऐसे भी आप इसका जूस निकाल के पी सकते हैं। तो देखिए इसको हमने फाइन पेस्ट तैयार किया और कॉटन का कपड़ा लेके देखिए, साफ़ कॉटन का कपड़ा होना चाहिए और उसे लेके हम इसको अच्छे से छान के अच्छे से इसका जूस हम निकाल लेंगे। और इसमें आप अजवाइन पाउडर भी डाल सकते हैं, नींबू का रस भी डाल सकते हैं, काला नमक, लेकिन हमने काला नमक और जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर डाल के ये जूस बनाकर तैयार किया है। आपको जिस तरह से अच्छा लगता है आप उस तरह से इसे बनाकर पी सकते हैं। और मूली का जूस आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, जिनको कब्ज़ की प्रॉब्लम है, पाइल्स की प्रॉब्लम है, उसके लिए काफ़ी लाभदायक होता है। तो आप इसे नींबू का रस डालेंगे तो उससे टेस्ट चेंज हो जाएगा, अच्छा लगेगा। ये मूली के पत्तों का जो रस होता है ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है। और जैसे सर्दी होती है तो बोलते हैं मूली का रस तो ऐसे ठंडा होता है, लेकिन अगर खांसी सर्दी जुकाम है तो इसको गर्म करके पीते हैं तो आपको काफ़ी लाभ मिलता है। और मूली के पत्ते में आयरन भरपूर पाया जाता है, बहुत सारे इसमें गुण पाए जाते हैं। जिनको हीमोग्लोबिन की प्रॉब्लम से कि ब्लड नहीं बन रहा है उनको ये जूस पीने से काफ़ी लाभ मिलता है। इसके पत्तों का वो सेवन ज़रूर करें। जिनको कब्ज़ रहती है, कब्ज़ की वजह से पाइल्स हो जाता है, तो इसे सुबह सुबह बासी मुँह जब पीते हैं तो उनको काफ़ी लाभ मिलता है। तो हमने इसमें काला नमक डाल दिया है और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, जिससे कि पीने में भी अच्छा लगेगा और काफ़ी गुणकारी भी है। देखिए जीरा पाउडर इसमें ऐड कर देती हूँ।
और आप इसमें नींबू का रस डाल सकते हैं, जैसे कि थोड़ा सा टेस्ट और बढ़ाना चाहते हैं। तो मूली के पत्ते का जूस जो होता है वो काफ़ी लाभदायक है। आप इसे ज़रूर ज़रूर पीजिए। अगर आपको कब्ज़ रहती है तो बहुत सारे हमने जानकारी दी आपको, आप इसे किस तरह से यूज़ करते हैं। तो नियमित रूप से इसका सेवन करते हैं जब तो आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अनुसार। तो आप इस तरह से इसका जूस बना के पी सकते हैं। अभी सर्दी का मौसम है, मूली के पत्ते आराम से मिल जाते हैं। तो आप इसे अगर पीते हैं तो जड़ से कब्ज़ जो है वो ख़त्म हो जाएगी। जिनको अस्थमा की प्रॉब्लम होती है, उनके लिए मूली का जूस काफ़ी लाभदायक होता है। जैसे कि इसको गर्म करके इसका काढ़ा पीने से उनको काफ़ी लाभ मिलता है और वेट लॉस के लिए भी ये काफ़ी अच्छा है। जैसे कि इसमें नींबू का रस डाल के और सेंधा नमक अगर सुबह का खाली पेट पीते हैं तब भी ये काफ़ी लाभ देता है। तो आप इस तरह से मूली का सेवन कर सकते हैं, जो काफ़ी गुणकारी है और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। आप किस तरह से ले सकते हैं, जैसे कि आपको कब्ज़ वगैरह हटाना है, पाइल्स फिशर की समस्या है तो आपको ठंडा लेना है। और जब सर्दी को जैसे भगाना होता है, जब सर्दी जुकाम, तो इसे गर्म करके यूज़ करना है।